भारत ने बांगलादेश को 188 रन से हराया सीरीज में 1-0 की बढ़त बनाई भारत ने बांगलादेश के खिलाफ दो टेस्ट मैच की सीरीज का पहला मुकाबला 188 रन से जीत लिया है इस जीत के साथ ही टीम इंडिया ने सीरीज में 1-0 की बढ़त बना ली है इस मैच में भारत के लिए चेतेश्वर पुजारा शुबमन गिल और कुलदीप यादव ने कमाल का प्रदर्शन किया सीरीज का दूसरा मैच 22 दिसंबर से शुरू होगा बांगलादेश की दूसरी पारी 324 रन पर सिमट गई अक्षर पतेल ने टैजुल इसलाम को क्लीन बोल्ड करके बांगलादेश की पारी समाप्त की इसके साथ ही भारत ने यहाँ मैच 188 रन के बड़े अंतर से जीत लिया है बांगलादेश मा ए रनों के लिहाज से यहाँ भारत की सबसे बड़ी जीत है इस जीत के साथ ही टीम इंडिया ने सीरीज में एक जीरो की बढ़त बना ली है विश्व टेस्ट चैंपियंशिप के फाइनल में पहुचने के लिए भारत को यह मैच जीतना जरूरी था और भारत ने जीत के साथ टेस्ट चैंपियंशिप के फाइनल की तरफ एक कदम बढ़ा दिया है अब भारत को अपने बख आकी पाँच टेस्ट में से चार में जीत हासिल करनी है बांगलादेश के आठ बल्लेबास पवेलियन लौट चुके है शाकिब अलहसन के रूप में बांगलादेश को आठवा जटका लगा कुल्दीप यादव ने शाकिब को बोल्ड कर बांगलादेश को आठवा जटका दिया शाकिब ने 108 गेंड में 84 रन बनाए उनकी पारी में 6 चौके और 6 चके शामिल थे